हेलो फ्रेंस वेलकम बैक टो आर चैनल आज हम एक तरीक एक डेजर्ट की रेस्पी शेयर करेंगे गर्मियों की सीजन में अगर आप भी आइसक्रीम की तरह कुछ मीठा सा खाना चाहते हैं तो आज हम एक पुडिंग की रेस्पी शेयर करेंगे यह बिल्कुल डिफ्रेंट है और यह बच्चे बुड़े सभी को पसंद आने वाली है और इसकी रेस्पी इतनी सरल है कि आप इसे देखते ही बनाने का मन करेंगे और 15-20 मिल्टे बनकर यह पूरी तरीके से तयार हो जाती है और देखने में भी बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है इसलिए बच्चे को अगर आपके पास ना रखी हो तो आप आधी कटोरी पानी में आधी कटोरी शक्कर एट करके उसे दो मिनेट के लिए बॉयल कर लें दो कटोरी दूद में से हमने थोड़ा सा दूद बचा लिया था उसमें हम दो बड़ी चमच कश्टट पावडर एट करेंगे और इसे अनुसार भी एट कर सकते हैं इस रेस्पी में हमें चासनी का यूज करना है इसलिए हम दूद में कम शक्कर का ही यूज करेंगे और जैसे ही दूद में उबाल आ जाए उसके बाद हम इसमें कश्टट पावडर मिक्स किया हो जो दूद हमने रखा हुआ था उसे भी हम एट कर देंगे याद रखें इस टाइम पर हमें गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और इसे लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेना है और मीडियम फ्लेम करते हुए हमें इसे दो मिनट के लिए कुक कर लेना है जैसे इसमें इस तरीके से उबाल आ जाए उसके बाद हम इसमें पिस तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं और इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से हो जाए उसके बाद हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे लगादार चलाते हुँ इससे ठंडा कर लेंगे अब हम एक बर्दन ले रहे हैं उसमें हम इस तरीके से टोस्ट रख देंगे इस रेसिवी में टोस्ट सबसे ज़्यादा जरूरी है और उसके बाद हम इसमें चासनी एड़ कर देंगे अगर आपके पास गुलाब जावन की बच्ची वी चासनी रखी हो ता आप उसे भी एड कर सकते हैं और अगर नहीं रखिए तो आप ये चासनी जरूर बना लें चासनी एड़ करने के बाद हम इस तरीके से मिलक एड़ कर देंगे जो अभी हमने तयार किया हुआ है और थोड़े थोड़े से ड्राइफ रूड इसके उपर से हम स्प्रिंकल कर देंगे ड्राइफ तोड़के भी यूज़ कर सकते हैं और फिर से इसके उपर से हम चासनी एड़ कर देंगे आप ये रैस्पी एक बर मेरे कहने से ट्राइफ जरूर कीजेगा आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी बिलकुल डिफरेंट भी है और दुबारा से हम सेम प्रॉसेस कर देंग और सबसे लाशने मिसके उपर से ड्राइफ फूल एड़ कर देंगे और थोड़ी से केसर के धागे भी स्प्रिंकल कर देंगे इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और थोड़ी सी चांदी की वर्ग से मैंने इसे गानिश कर दिया है और इलाइसी पाउडर मिसके उपर शुगर बॉल और स्प्रिंकल्स हम इसके उपर एड़ कर देंगे जिससे की बहुत ही सुंदर डिजाइन लगने लगेगी विप्ट क्रीम अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप कर दें जरूरी नहीं है कि आप सब चीज़े इसमे एड़ करें आप तो बिल्कुल सिं कर दें वीडियो पसंद आये तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें और याद रखें जब इसे हम सर्व करेंगी तो हमें इसे ठंडा कल दीना है लगभग दो गंटे के लिए फ्रिज में रखकर वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थन्यवाद